शब्द संरचना, बस, लड़की, डाकघर। ऊपर दिए चित्रों में शब्द विभिन्न वर्णों के मेल से बने हैं और इन सब का कोई न कोई अर्थ प्रकट हो रहा है। अतः ये सब शब्द हैं। शब्द वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। शब्दों के प्रकार, स्रोत अथवा उत्पत्ति के आधार पर कोई शब्द किसी भाषा में कहाँ से आया है तथा कैसे आया है, इसे स्रोत या उत्पत्ति कहते हैं। इस आधार पर हिंदी भाषा में शब्द भंडार को चार वर्गों में बांटा जाता है। तत्सम, ये शब्द संस्कृति से ज्यों के त्यों हिंदी में ले लिए गए हैं, जैसे चंद्र, सर्प, ग्राम, गुरु, माता, सूर्य, सत्य, कार्य, प्रथम आदि। तद्भव, ये वे शब्द हैं जिन्हें संस्कृत शब्दों के रूप में कुछ बदलाव करके हिंदी में लिया है, जैसे दही, दधी, सांप, सर्प, गांव, ग्राम, सच, सत्य, काम, कार्य, पहला, प्रथम, घर, गृह, दूध, दुग्ध, घी, घृत आदि। देशी या देशज, जो शब्द स्थानीय बोलियों से हिंदी में आए हैं, जैसे खाट, लोटा, पेट, जूता, पैसा, खिचड़ी, पगड़ी आदि। विदेशी, जो शब्द विदेशी भाषाओं से हिंदी में अपना लिए गए हैं, जैसे रेल, बंदूक, जमीन, सब्जी, पादरी, लालटेन, स्टेशन, आदमी, वकील, सौगात, रुमाल, तौलिया, कमरा आदि। पाठ तीन, शब्द संरचना, बस, लड़की, डाकघर। ऊपर दिए चित्रों में शब्द विभिन्न वर्णों के मेल से बने हैं और इन सब का कोई न कोई अर्थ प्रकट हो रहा है। अतः ये सब शब्द हैं। रचना के आधार पर शब्द रचना तीन प्रकार से होती है। रूढ़, जो शब्द किसी एक ही निश्चित अर्थ के साथ जुड़ गए हैं, जैसे सूर्य, वस्त्र, नदी आदि, इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते। यौगिक, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों को जोड़कर बनाए गए हैं, जैसे रसोई जमा घर, रसोई घर, नील जमा कमल, नीलकमल, शिव जमा आलय, शिवालय, पूजा जमा घर, पूजा घर आदि। यौगिक, योग रूढ़, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बने होने पर भी एक निश्चित अर्थ से जुड़े हैं, जैसे रत्नाकर, रत्न जमा आकर, जुड़कर बना होने पर भी इसका अर्थ है समुद्र। प्रयोग के आधार पर, प्रयोग के आधार पर कुछ शब्दों के रूप बदल जाते हैं और कुछ के नहीं। इस आधार पर हिंदी के शब्द दो प्रकार के हैं। विकारी, जिन शब्दों में लिंग, वचन और काल के अनुसार बदलाव आ जाता है, वे विकारी शब्द कहलाते हैं, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया। अविकारी, जिन शब्दों में लिंग, वचन और काल के अनुसार बदलाव नहीं आता है, वे अविकारी शब्द कहलाते हैं, जैसे क्रिया, विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक तथा विस्मयादि बोधक। अब आपने जाना, वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। हिंदी भाषा में शब्दों को तीन वर्गों में बांटा गया है, उत्पत्ति के आधार पर, रचना के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। विकारी शब्दों में लिंग, वचन व काल के अनुसार रूप में परिवर्तन आ जाता है। किसी भी स्थिति में कोई भी परिवर्तन न होने वाले शब्द अविकारी शब्द कहलाते हैं। आओ अभ्यास करें। दिए गए शब्दों में से तत्सम, तद्भव, विदेशी तथा देशी यानी देशज शब्दों को अलग-अलग कीजिए। नीचे दिए गए शब्दों के तद्भव रूप लिखिए। दिए गए शब्दों के टुकड़ों को मिलाकर यौगिक शब्द बनाइए। निम्नलिखित शब्दों में से रूढ़ शब्द लाल लिफाफे में, यौगिक शब्द पीले लिफाफे में तथा योग रूढ़ शब्द को नीले लिफाफे में लिखिए। रूढ़, यौगिक और योग रूढ़ शब्दों के तीन-तीन उदाहरण दीजिए। पाठ चार, संज्ञा। संज्ञा शब्द का अर्थ है नाम। नाम चाहे किसी भी व्यक्ति का हो, वस्तु का हो या स्थान का, सब संज्ञाएं हैं। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिन्हें हम अनुभव तो करते हैं, जानते हैं, लेकिन उनका कोई आकार ना होने के कारण देख या छू नहीं सकते हैं, परंतु उनका भी नाम होता है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। यह किसी का स्वभाव हो सकता है, मन का भाव या विचार हो सकता है, जैसे प्रेम, क्रोध, मित्रता, बचपन आदि। संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। औरत, इंडिया गेट, लड़का, संज्ञा के कुछ उदाहरण: पहाड़, शेर, इंडिया गेट, ताजमहल, महात्मा गांधी, केला, सेब, अनार, आलू, गोभी, बच्चा, मिठाई, कुर्सी, कलम, पेंसिल, अध्यापक, रेडियो, टीवी, विजय, सचिन आदि। संज्ञा के भेद। संज्ञा के मुख्य तीन भेद हैं: व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। पाठ चार, संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। यह किसी का स्वभाव हो सकता है, मन का भाव या विचार हो सकता है, जैसे प्रेम, क्रोध, मित्रता, बचपन आदि। औरत, इंडिया गेट, लड़का। संज्ञा के कुछ उदाहरण: पहाड़, शेर, इंडिया गेट, ताजमहल, महात्मा गांधी, केला, सेब, अनार, आलू, गोभी, बच्चा, मिठाई, कुर्सी, कलम, पेंसिल, अध्यापक, रेडियो, टीवी, विजय, सचिन आदि। व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान, वस्तु या पदार्थ का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे महात्मा गांधी, संसद भवन तथा कनॉट प्लेस। महात्मा गांधी, संसद भवन। जातिवाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, पदार्थ या स्थान के विषय में नहीं, बल्कि उनकी संपूर्ण जाति के विषय का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे स्त्री, आदमी, नगर, घोड़ा, गांव, मछली, सिंह, कुर्सी, किताब आदि सभी जातिवाचक संज्ञाएं हैं। घोड़ा, मछली। भाववाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी गुण, विशेषता, स्थिति अथवा दशा के नाम का बोध हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मिठास, खटास, ऊंचाई, गरीबी, गर्मी, थकान आदि भाववाचक संज्ञाएं हैं। हम इन्हें केवल महसूस कर सकते हैं, इनके बहुवचन रूप नहीं बनाए जा सकते। उदासी, ठंडक, बुढ़ापा, बचपन, दुख, खुशी, हार, जीत, प्रेम, दया, घृणा, आनंद, क्रोध, वीरता, शांति आदि भाववाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। भाववाचक संज्ञाएं जातिवाचक संज्ञा शब्दों से, विशेषण से तथा क्रियाओं से बनाई जा सकती है।
जैसे ऊँचे से ऊंचाई, मीठा से मिठास, गरीब से गरीबी, बच्चा से बचपन आदि। कुतुब मीनार की ऊंचाई बहुत है, आम की मिठास का जवाब नहीं। उसकी गरीबी देखकर मुझे बहुत दया आई। बचपन के दिन सुहाने होते हैं। जातिवाचक संज्ञा, जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, पदार्थ या स्थान के विषय में नहीं, बल्कि उनकी संपूर्ण जाति के विषय का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे स्त्री, आदमी, नगर, घोड़ा, गाँव, मछली, सिंह, कुर्सी, किताब आदि सभी जातिवाचक संज्ञाएँ हैं। घोड़ा, मछली। इन भेदों के अतिरिक्त संज्ञा के दो भेद और माने जाते हैं, जो जातिवाचक संज्ञा के ही रूप हैं। द्रव्यवाचक संज्ञा, जो संज्ञा शब्द किसी धातु, द्रव्य या पदार्थ का बोध कराते हैं, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे चांदी, सोना, पानी, दूध, तेल, तांबा, मिट्टी, अनाज, घी, चावल, मक्खन आदि। सोना, अनाज। समुदायवाचक संज्ञा, जिन संज्ञा शब्दों के किसी प्राणी या वस्तु के समूह या समुदाय का बोध होता है, उसे समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे जनता, भीड़, झुंड, जुलूस, कक्षा, सभा, सेना, टोली, दल, पंक्ति, गुट, पार्टी आदि। झुंड, सेना। भाववाचक संज्ञा बनाना। भाववाचक संज्ञा कई शब्दों से बनाई जा सकती है, जैसे जातिवाचक संज्ञा से बनी भाववाचक संज्ञाएँ। बच्चा, बचपन, लड़का, लड़कपन, मनुष्य, मनुष्यता, शत्रु, शत्रुता, मित्र, मित्रता, स्त्री, स्त्रीतत्व। विशेषणों से अपना, अपनापन, पराया, परायापन, मम, ममता, स्व, स्वतत्व, सम, समता, निज, निजत्व, निजता, अह, अहंकार। द्रव्यवाचक संज्ञा, जो संज्ञा शब्द किसी धातु, द्रव्य या पदार्थ का बोध कराते हैं, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे चांदी, सोना, पानी, दूध, तेल, तांबा, मिट्टी, अनाज, घी, चावल, मक्खन आदि। सोना, अनाज।
क्रिया से पढ़ना, पढ़ाई, चुनना, चुनाव, सजना, सजावट, देना, दान, हंसना, हँसी, चलना, चाल। अब आपने जाना। वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति या भाव आदि का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक तथा भाववाचक। जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान की जानकारी दे, वे व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ हैं। जिन शब्दों से व्यक्ति या वस्तु की समस्त जाति का बोध हो, वे शब्द जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जो शब्द किसी वस्तु अथवा व्यक्ति के गुण, दोष, अवस्था, दशा अथवा भाव आदि की जानकारी दें, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। कुछ संज्ञाएँ मूल रूप से भाववाचक संज्ञाएँ होती हैं, जबकि शेष अन्य का निर्माण जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण व क्रिया आदि शब्दों से किया जाता है। द्रव्यवाचक तथा समुदायवाचक संज्ञा को भी एक संज्ञा के भेदों में सम्मिलित कर लिया गया है। वास्तव में ये दोनों जातिवाचक संज्ञा के ही रूप हैं। आओ अभ्यास करें। निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा शब्दों को रेखांकित कर उनके भेद लिखिए। नीचे लिखे संज्ञा शब्दों को भेद के अनुसार अलग-अलग कीजिए। सही विकल्प पर सही लगाइए। भाववाचक संज्ञाएँ बनाइए। सही कथन के आगे सही तथा गलत कथन के आगे गलत लगाइए। कोष्टक में दिए गए शब्दों के भाववाचक संज्ञा रूप भरकर वाक्य पूरे कीजिए। पाठ पाँच, लिंग। संज्ञा व सर्वनाम शब्दों में कुछ शब्द पुरुष जाति के अंतर्गत आते हैं तथा कुछ स्त्री जाति के। मोर, बैल, भाई, पिता, लड़का और मुर्गा आदि शब्द पुल्लिंग हैं तथा मोरनी, गाय, बहन, माँ, मुर्गी और लड़की स्त्रीलिंग हैं। पुरुष जाति के अंतर्गत आने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं तथा स्त्री जाति के अंतर्गत आने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। नीचे बने चित्र देखिए।
मोर, मोरनी, गाय, बैल, बहन, भाई, मुर्गा, मुर्गी। हिंदी संज्ञा व सर्वनाम के सभी शब्दों को दो लिंगों में बांटा गया है। संज्ञा शब्दों में प्राणियों के नाम ही नहीं होते, बल्कि वस्तुओं, पदार्थों, स्थितियों, गुणों और विशेषताओं के नाम भी होते हैं। कुछ शब्दों के लिंग केवल प्रयोग के आधार पर ही स्पष्ट होते हैं, जैसे डॉक्टर आ रहे हैं, डॉक्टर आ रही हैं, प्रधानमंत्री जल्दी ही पधार रहे हैं, प्रधानमंत्री जल्दी ही पधार रही हैं। इन शब्दों में केवल क्रिया के आधार पर शब्द के लिंग की पहचान की जाती है। पाठ पाँच, लिंग। नीचे बने चित्र देखिए। मोर, मोरनी, गाय, बैल, बहन, भाई, मुर्गा, मुर्गी। कुछ पुल्लिंग व स्त्रीलिंग शब्द जो प्रयोग में आते हैं। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। नर, नारी, पुरुष, स्त्री, वर, वधु, सम्राट, सम्राज्ञी, पति, पत्नी, अध्यापक, अध्यापिका, सेवक, सेविका, पाठक, पाठिका, गायक, गायिका, लेखक, लेखिका, लुहार, लुहारिन, शिक्षक, शिक्षिका, स्वामी, स्वामिनी, सिंह, सिंहनी, सर्प, सर्पिणी, हंस, हंसिनी, कबूतर, कबूतरी, चिड़ा, चिड़िया, विद्वान, विदुषी, डिब्बा, डिबिया, श्रीमान, श्रीमती, मालिक, मालकिन, कुम्हार, कुम्हारिन, धोबी, धोबिन, सुनार, सुनारिन, घोड़ा, घोड़ी, बालक, बालिका, हाथी, हथिनी, गुणवान, गुणवती, बुद्धिमान, बुद्धिमती, अभिनेता, अभिनेत्री, कवि, कवयित्री। नित्य पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, तोता, मादा तोता, कौआ, मादा कौआ, कछुआ, मादा कछुआ, खरगोश, मादा खरगोश, बिच्छू, मादा बिच्छू। नित्य पुल्लिंग पुल्लिंग शब्द। मक्खी, नर मक्खी, कोयल, नर कोयल, तितली, नर तितली, मकड़ी, नर मकड़ी, गिलहरी, नर गिलहरी, मछली, नर मछली। नित्य पुल्लिंग शब्दों के साथ नर व स्त्रीलिंग शब्दों के साथ मादा शब्द का प्रयोग किया जाता है। जो नाम पुल्लिंग होते हैं वे इस प्रकार हैं। दिनों के नाम, महीनों के नाम, पहाड़ों के नाम, पेड़ों के नाम, इमली को छोड़कर, ग्रहों के नाम, पृथ्वी को छोड़कर, देशों के नाम, राज्यों के नाम, समुद्रों के नाम।
कुछ पुल्लिंग व स्त्रीलिंग शब्द जो प्रयोग में आते हैं। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। नर, नारी, पुरुष, स्त्री, वर, वधू, सम्राट, सम्राज्ञी, पति, पत्नी, अध्यापक, अध्यापिका, सेवक, सेविका, पाठक, पाठिका, गायक, गायिका, शिक्षक, शिक्षिका, स्वामी, स्वामिनी, सिंह, सिंहनी, सर्प, सर्पिणी, हंस, हंसिनी, कबूतर, कबूतरी, चिड़ा, चिड़िया, विद्वान, विदुषी, डिब्बा, डिबिया। जो नाम स्त्रीलिंग होते हैं वे इस प्रकार हैं। भाषा के नाम, नदियों के नाम, तिथियों के नाम, कोमल भावों के नाम, दया, करुणा, ममता, शक्ति सूचक नाम, पुलिस, सेना, समिति, बोलियों के नाम, लिपियों के नाम, देवनागरी, फारसी, लिंग बदलने के कुछ नियम, आ या ई लगाकर सुत, सुता, छात्र, छात्रा, पुत्र, पुत्री, इया या नी लगाकर खाट, खटिया, बूढ़ा, बुढ़िया, मोर, मोरनी, आइन या आनी लगाकर पंडित, पंडिताइन, नौकर, नौकरानी, सेठ, सेठानी, इका या इन लगाकर गायक, गायिका, सुनार, सुनारिन, पाठक, पाठिका, मती या वती लगाकर श्रीमान, श्रीमती, गुणवान, गुणवती। अब आपने जाना शब्द के जिस रूप से उनके स्त्री जाति या पुरुष जाति के होने की जानकारी मिले उसे लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराएं उन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराएं उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। कुछ शब्द सदा पुल्लिंग रहते हैं, जैसे पशु, पानी, मच्छर, कौआ। कुछ शब्द सदा स्त्रीलिंग रहते हैं, जैसे मछली, छिपकली आदि। कुछ शब्द स्त्रीलिंग व पुल्लिंग के समान रहते हैं, जैसे डॉक्टर, प्रधानमंत्री आदि। लिंग परिवर्तन के लिए पुल्लिंग शब्दों में आ, ई, इका, इया, वती, मती, नी, इन प्रत्यय जोड़े जाते हैं। कुछ शब्दों के स्त्रीलिंग रूप पुल्लिंग से पूर्ण रूप से भिन्न होते हैं, जैसे माता पिता, भाई बहन, वर वधु, कवि कवयित्री, पुरुष स्त्री, ससुर सास, बैल गाय।
जो नाम स्त्रीलिंग होते हैं वे इस प्रकार हैं। भाषा के नाम, नदियों के नाम, तिथियों के नाम, कोमल भावों के नाम, दया, करुणा, ममता, शक्ति सूचक नाम, पुलिस, सेना, समिति, बोलियों के नाम, लिपियों के नाम, देवनागरी, फारसी। आओ अभ्यास करें। कॉलम क के शब्दों के लिंग का मिलान कॉलम ख से कीजिए। नीचे दिए शब्दों के लिंग पहचान कर उनके सामने लिखिए। नीचे लिखे शब्दों का लिंग परिवर्तन कीजिए। निम्न कथनों या शब्दों के लिए सही विकल्प छांट कर लिखिए। सही कथनों के सामने सही चिन्ह तथा गलत कथनों के सामने गलत चिन्ह लगाइए।